हेलो दोस्तों, नमस्ते। Rj's coin collection पर आप सभी दर्शकों का स्वागत है और मैं आरजे लेकर आ गई हूँ एक और बेहद खास कॉइन की जानकारी। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, इस सिक्के को जारी करने का विषय जो है बेहद खास है क्योंकि यह हमारी आज़ादी को दर्शाता है फ्रेंड्स। और आज़ादी के पिचहत्तर वर्ष पूर्ण होने पर इस सिक्के को जारी किया गया था। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, टॉप में आपको सब्जेक्ट नजर ही आ रहा होगा जो कि कैपिटल लेटर में लिखा गया है लेटिन भाषा की, और वह है 75 ईयर ऑफ independence. वही बीचों बीच में आपको अमृत महोत्सव का लोगो नजर आएगा जो कि 75 के साथ में आपको तिरंगा नजर आ रहा होगा बीचों बीच में अशोक चक्र के साथ में। वही बात करें तो आपको बॉटम में लोगों के ठीक नीचे देवनागरी में आज़ादी का अमृत महोत्सव लिखा हुआ नजर आ रहा होगा। वही हम रुपए की वैल्यू की बात करें फ्रेंड्स, तो यहाँ पर रुपए के निशान के साथ आपको सिक्के की वैल्यू नजर आ रही होगी जो कि 20 है। वही बात करें इस सिक्के के एज की फ्रेंड्स, तो इस सिक्के का जो एज है वह है प्लेन। और बात करेंगे इसके थिकनेस की, तो फ्रेंड्स इस कॉइन का जो थिकनेस है वह है 2.1 mm। वही इसके डायमीटर की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो वह है 27 mm। वेट इस सिक्के का है फ्रेंड्स 8.65 ग्राम। और कंपोजिशन की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं बीचों बीच में यूज़ किया गया है ब्रश और निकल का। साथ ही आपको जो रिंग नज़र आ रहा होगा ये बना हुआ है निकल और सिल्वर का। वही बात करते हैं सिक्के के अगले भाग की, तो यहाँ पर आपको नजर आने वाला है फ्रेंड्स बीचों बीच में अशोक स्तंभ, ठीक अशोक स्तंभ के नीचे आपको नजर आने वाला है नेशनल मोटो जो कि है सत्यमेव जयते। और बात करेंगे सिक्कों के किनारों की, तो यहाँ पे नजर आएगा हमारे देश का नाम जो कि एक और आपको देवनागरी में भारत लिखा हुआ नजर आ रहा है आ रहा है। और साथ ही दूसरे छोर पर आपको नजर आ रहा होगा लैटिन भाषा के कैपिटल लेटर में इंडिया लिखा हुआ। फ्रेंड्स इस सिक्के के टाइप की बात करें तो इस सिक्के का जो टाइप है वह है सर्कुलेटिंग कॉमरेटिव कॉइन। यह था फ्रेंड्स इस सिक्के की जानकारी जो कि भारत सरकार द्वारा जारी किया गया सिक्का है। और इस सिक्के को जारी करने के उद्देश्य को आप जान चुके हैं इस वीडियो के द्वारा। तो फ्रेंड्स आपको ये सिक्के की जानकारी कैसी लगी, अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ RJ coin collection को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस प्रकार के वीडियोस आगे भी आपको देखने को मिलते रहें। तो बने रहिएगा मेरे चैनल पर, मिलते हैं किसी एक और अन्य कॉइन की जानकारी के साथ। Thank you so much.